बहुत समय पहले की बात हैं, एक व्यक्ति था जो बेहद आलसी और साथ ही साथ गरीब भी था, वो कुछ भी मेहनत नहीं करना चाहता था, लेकिन अमीर बनने का सपना देखता रहता था, वो भिक्षा मानकर अपना गुजारा करता था, एक सुबह, उसे भिक्षा के रूप मे दूद से भरा एक घड़ा मिला, वो बहुत प्रसन हुआ और दूद का घड़ा लेकर घर चला गया, उसने दूद को उबाला, उसमें से कुछ दूद पिया और बचा हुआ दूद, एक बरतन में डाल दिया, दूद को दही में, बदलने के लिए उसने बरतन में थोड़ा सा दही डाला, इसके बाद वो सोने के लिए लेट गया, वो सोते समय दही के बरतन के बारे में सोचने लगा, उसने सोचा, सुबह तक दूद दही बन जाएगा, मैं दही को मत कर उससे मक्खन बना लूँगा, फिर मक्खन को गर्म करके उससे घी बना लूँगा, फिर घी को ब मुर्गे मुर्गी पैदा होंगे, फिर ये मुर्गयां सेकडों अंडे देगी और मेरे पास जल्द ही एक पोल्ट्री फार्म होगा, वो कल्पना में दूबा रहा, फिर उसने सोचा, मैं सारी मुर्गयां बेच दूँगा और फिर कुछ गाई भैंस खरीद लूँगा और सुन्दर सा बेटा होगा, अगर वो कोई शरारत करेगा, तो मुझे बहुत गुस्सा आएगा और उसे सबक सिखाने के लिए मैं उसे डंडे से ऐसे मारूंगा, ये सोचने के दोरान, उसने बिस्तर के बगल में पढ़ा डंडा उठाया और मारने का नाटक करने लगा, यही हुआ दूद देखकर उसने अपना सिर पकड़ लिया, शिक्षा, दोस्तों, सपने देखो, लेकिन खाली सपने देखने से कुछ नहीं होगा, हमें कड़ी मेहनत करनी होगी, कुछ भी जिन्दगी में आसानी से नहीं मिलता है, हमारी जिन्दगी को बहतरीन बनाने के लिए क कड़ी मेहनत करनी होगी, क्योंकि कड़ी मेहनत का कोई विकल्प नहीं है, अगर आप केवल सपने ही देखते रहते हैं, उनको साकार करने के लिए कोई कदम नहीं उठाते हैं, तो ऐसा करके आप खुद को धोखा दे रहे हैं, इसलिए पहले खुद का 100% दीजिए, फिर सफ खुद आपके कदम चूमने आएगी, अगर कहानी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें धन्यवाद